नमस्कार साथियों, आज हम एक अच्छे टॉपिक पे बात करेंगे। टॉपिक इतना भयंकर है भाई, सब लोग पूरा देखिएगा, क्योंकि आप लोग विदेश जाने वाले हैं। आपको कोई भी, मैंने एक वीडियो पहले भी बनाया था कि कोई आप इंडिया आ रहे हैं, कोई आपको सामान पकड़ा दे, उस सामान में पता नहीं क्या हो, गोल्ड हो वगैरह वगैरह, एयरपोर्ट पे आपको दिक्कत हो सकती है। ये एग्जाम्पल एग्जाम्पल उदाहरण के तौर पे आज सामने आया है। इस तौर का आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए। बता दूं, कतर, जी हाँ साथियों, एक कपल था, हालांकि मैटर एक साल पुराना है लेकिन सुर्खियों में अभी आ रहा है, पहले से किसी को पता नहीं था। कपल हनीमून मनाने के लिए कतर गया, एयरपोर्ट पे पकड़ा गया, 10 साल की सजा हो गई। जी हाँ साथियों, जेल में ही उस उसकी वाइफ ने बच्ची को जन्म दिया। पूरी कहानी क्या है आपको समझना जरूरी है, ये आपके साथ भी हो सकता है। ये अपने आप को मान के चलिए कि अगर इसकी जगह हम होते तो हमारे साथ क्या होता। डिटेल से बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, फेसबुक पेज वाले पे पेज को फॉलो कर लें ताकि गल्फ कंट्री से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो मैं बता दूं बता दूं पिछले साल 6 जुलाई 2019 को जी शरीक और ओनी, ओनिबा, जी हाँ शरीक और ओनिबा दो कपल थे जो कतर गए थे। एयरपोर्ट पे उनको पकड़ लिया गया। उनके जो उनकी तलाशी हुई, आपको पता है जो मशीन है स्कैनिंग से निकाला जाता है, उसमें चार किलो कोकेन हेरोइन बरामद हुई। जी हाँ साथियों, चार किलो, वो भी भाई कितना होता है, सोचने की बात है। अब आप सोच सकते हो कि यार ऐसा कैसा हुआ, अपनों ने ही फंसाया ये, और खास तौर से ध्यान में सुनिए, अपनों ने ही फंसाया। रिश्ते में उनकी चाची लगती थी, तबसूस रियाज बानो। जी हाँ साथियों, ओनिबा शरीफ शरीक की चाची थी, वो पहले से कतर में रह रही है। उसने क्या किया, पूरी कहानी मैं बता देता हूं मात्र दो मिनट में। उसने अपने भतीजे को फोन किया कि बेटा तेरी नई नई शादी हुई है, तू कतर घूमने के लिए आजा, मैं तेरा टिकट और वीजा का इंतजाम करती हूँ, तेरा कोई पैसा नहीं लगेगा। ध्यान से सुनने की बात है, लालच आदमी को मरवा देता है। अब घर की चाची अगर फोन कर रही है तो बंदा क्यों नहीं जाएगा भाई। उसने मना किया, ये मैंने खुद देखा है, सुना है। किसकी, शरीक की अम्मी ने बोला कि वो उन्होंने मना कर रहे थे कि हमें नहीं जाना, हम यहीं ठीक है, हम हमें हनीमून पे नहीं जाना, लेकिन उन्होंने इतनी जिद पकड़ ली कि उनको जाना पड़ा। फिर उनका दोनों का वीज़ा, दोनों का टिकट उन्होंने बना के भेज दिया। और उन्होंने बताया कि बैग उन्होंने अपनी ले रही थी, लेकिन उन्होंने मना कर दिया कि बोला ये बैग है, इसी में अपने कपड़े डाल के ले आना, ये फलानी ढिमकी जो भी उन्होंने बैग की उनको विशेषता बताई तो वो मान गए बेचारे। चाची बोल रही है कहना मान लें। यहाँ से वो चले गए एयरपोर्ट पे, आपको पता है स्कैनिंग होती है सामान, उस स्कैनिंग में सामान चेक हुआ तो चार किलो हेरोइन कोकीन बरामद हुआ साथियों। अब पता है भाई गल्फ कंट्रीज में, मोमडन कंट्रीज में कितना बड़ा गुनाह है। सीधा सीधा उनको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, कोर्ट ने उनको सजा सुना दी दस साल की, दस साल तक अंदर रहेंगे। अब बताओ जी, 6 जुलाई 2019 को पकड़े गए थे, एक बच्ची को उन्होंने जेल में जन्म दिया। जब वो औरत गई थी तब प्रेग्नेंट थी, चार छः सात महीने बाद उसकी बच्ची अभी एक साल की हो गई है। जी हाँ, जेल में ही बच्ची ने जन्म दिया। बताओ बच्ची का क्या दोष है भाई, कितनी बड़ी गुनाह किया है। बाद में उनका सिस्टम बाद में उनको पता लग गया भाई ये उनकी चाची ने काम किया। अब सूम उसकी कुरैशी उनकी चाची का नाम है और उसके साथ में एक बंदा और है, निजाम कारा। जी हाँ, दोनों ने मिलके उनको वहां बुलाया था। उनके वो तस्करी का काम करते हैं, हीरोइन का काम करते हैं, उनकी बैग में उन्होंने रखवा दी, एयरपोर्ट पे पकड़े गए और वो अंदर हो गए। बाद में एक साल के बाद में अभी उनकी जो उनकी वाइफ है ओनिसा, उनके जो फादर हैं शकील अहमद कुरैशी, उन्होंने एनसीबी के जो बड़े अधिकारी, एनसीबी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, जी हाँ साथियों, उनके बड़े अधिकारी से उन्होंने मुलाकात की। फिर उन्होंने पूरी बात बताई कि मेरे बेटी और मेरे जवाई निर्दोष हैं, उन्होंने ऐसा कोई गलत ना काम नहीं किया। उनकी चाची है तबस्सुम बानो कुरैशी और उनके साथ में जो एक आदमी है निजाम कारा, उन्होंने मिलके उनको बुलाया। साथियों, इस वीडियो के माध्यम से ये पता लगता है कि भाई आप आंख बंद करके किसी पे विश्वास नहीं कर सकते। देख लो कैसे किसी उसी की चाची ने उसी को अपने स्वार्थ के लिए फंसा दिया। चाची ने ये उम्मीद नहीं की, उनको क्या लगता है कि एयरपोर्ट से बंदा कोकीन हीरोइन लेके निकल जाता है, उसको तो पता था इन बातों का, लेकिन वो बिजनेस करती थी, एक उसका साथी और है, वो उसका कारोबार है कि वो ये काम कर रही थी। शरीक की जो माँ है, जो फादर, जो मम्मी पापा हैं, उन्होंने अपने बात इंटरव्यू में भी ये बात बताई है। अब टारगेट ये कि एनसीबी ने पूरी जांच पड़ताल की तो उसमें साबित हो गया कि भाई जो ये कपल था ये सिर्फ कतर घूमने के एवज कतर घूमने के लिए गया था। उनको ये नहीं पता था कि इस बैग में क्या है क्या नहीं है। उनको जैसा दिया अपने कपड़े डाले और वो निकल गए। एयरपोर्ट पे चेकिंग के दौरान पकड़े गए, जबकि उसकी चाची को हंड्रेड परसेंट पता था कि इसमें ये पदार्थ है और मादक पदार्थ है, इसका अगर कतर पे पकड़ा गया तो उम्र कैद की सज़ा होती है। जी हाँ, अब सरकार का, इंडियन सरकार या फिर एनसीबी जो की सरकार के संपर्क में है, उनको पूरा समझाने की, बताने की, एविडेंस के आधार पे ये बातें बतानी बताई जाएगी कि भाई ये जो कपल हैं ये निर्दोष हैं, ये गलती से फंस गए थे, रियल में उनकी जो चाची है वो ये काम करती है जो कतर में मौजूद है। जी हाँ, अगर अब ये देखा जाए तो कतर की पुलिस उनको अगर पकड़ती है गवाही के आधार पर, उसके रिमांड पे लेती है, तो वो अगर सच उगल देती है कि हाँ भाई मैंने इनको बुलाया था, इनको नहीं पता था सामान में क्या है, तो चांस बनते हैं कि वो निकल सकते हैं, रिहाई हो सकती है। वरना भाई दस साल और उनके साथ में एक साल की बच्ची, बारह महीने की बच्ची, वो भी साथ में सज़ा उसको भी मिलेगी, गुनाह की सज़ा। चाची ने गुनाह किया, माँ बाप ने सज़ा भुगती और उनकी बच्ची भी सज़ा भुगतेगी। तो आपको ये सीख मिलती है मेरे भाई कि अगर आप विदेश जा रहे हो या आ रहे हो, कोई आपको सामान पकड़ा दे कि इसको लेके जा, वो आदमी पता नहीं किस नीयत से आपको सामान दे रहा है। हालांकि ऐसा नहीं होता, बहुत कम होता है, लेकिन वो कहावत है ना, एक मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है, वो कहावत यहाँ पे सटीक बैठ जाती है। समझ रहे हो बात को? वो इस बात को आपको भी हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि आपको इस तरह से कोई फोर्स कर रहा है कि तू आजा, तू आजा, तू आजा, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ गलत हो सकता है। छानबीन करना, फिर आपको सौ परसेंट आपको यहाँ से दिल गवाही दे तो आप ये कदम उठाना। मेरे बस यही जानकारी एग्जाम्पल सामने है भाई, तो आप कहीं पर भी उठा के देख लीजिए, इनका वीडियो, इनके परिवार वालों का वीडियो यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे सब जगह मिल जाएगा, क्योंकि ये निर्दोष हैं, इनके परिवार वाले पूरी संपर्क में हैं। अब देखो आगे क्या नतीजा होता है, निकलते हैं क्या उनकी कतर सरकार क्या घोषणा करती है।
या फिर कतर की कोर्ट इनके बारे में क्या फैसला लेती है, वो आगे आने आने वाले समय पे तय करेगा। हालांकि इतना भी आसान नहीं है कि आज ये मुहिम चली, दो महीने में बाहर आ जाएगा, महीने में टाइम लग सकता है, कितना लगेगा क्या लगेगा वो कानून पे, कतर के कानून पे, वहाँ की सरकार सरकार पे डिपेंड करेगा। उसकी जांच हो जाती है और उनको लगे कि हाँ गलती हुई है, गलती से गलती हुई है, तो उनको माफ़ी मिल सकती है। बस ये जानकारी देनी थी। सावधान रहिए, सतर्क रहिए, ताकि आपका परिवार भी खुश रहेगा। जय हिंद, जय भारत।